Hello guys, welcome back to Satya classes. तो आज हम करने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ केमिस्ट्री के top 50 MCQ, जो कि आपके फाइनल रिवीजन के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट MCQ हैं। जितने भी MCQ हैं काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर एक बार इन सभी MCQ को कर लेते हो तो आपके board exam में बहुत ही ज़्यादा हेल्प होने वाली है। आपको बस ट्राई करना है कि आप सारे के सारे MCQ को कर लो, क्योंकि तो अब हम ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और बढ़ते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। तो पहला क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि the reaction of zinc with dilute and concentrated H N O three respectively produce. मतलब अगर हम जिंक का, का जो है रिएक्शन करवाते हैं डाइल्यूट HNO3 के साथ और फिर एक बार करवाते हैं कंसंट्रेटेड HNO3 के साथ, तो आखिर हमारा क्या प्रोडक्ट बनेगा। तो जब भी अगर हम डाइल्यूट के साथ रिएक्शन करवाते हैं ना, तो उसमें आपका बनता है N2O, और आपका जब हम क्या कर, करवाते हैं, अगर हम करवाते हैं कंसंट्रेटेड HNO3 के साथ, तो उस समय बनता है आपका NO2। तो आपका जो N2O और NO2 इसमें गिवन है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा। NCERT के P ब्लॉक में ये लिखा हुआ भी है, आप वहां पर भी जाकर के देख सकते हो कि जिंक का रिएक्शन जब डाइल्यूट के साथ करवाओगे तो आपका बनेगा N2O, और जब हम कंसंट्रेटेड के साथ करवाओगे तो आपका बनेगा NO2। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेकंड है कि if molality of a solution is double the value of molal elevation constant क्या होने वाला है। तो मोलल एलिवेशन कांस्टेंट होता है ना, वो आपका होता है केबी। मतलब अगर हम मोलैलिटी जो Solution के मोलैलिटी को डबल कर दो या ट्रिपल कर दो, उसके बावजूद भी आपका जो है ना मोलल एलिवेशन कांस्टेंट पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ने वाला। क्यों? क्योंकि ये कांस्टेंट है और इसी वजह से ये जो होता है आपके मोलैलिटी के इंडिपेंडेंट होता है, इसलिए आपका ये अनचेंज्ड ही रहने वाला है। नेक्स्ट जो है क्वेश्चन नंबर थ्री है कि a metal crystallize with FCC lattice. अगर एफसीसी लैटिस कह दिया यानी कि जो जेड है वो आपका यहाँ पर क्या हो रहा है, फोर हो रहा है। The edge of the unit मतलब ए की वैल्यू दी गई है 408 पिकोमीटर, और डायमीटर बताना है कि मेटल एटम का डायमीटर क्या होने वाला है। मतलब अगर हमारा जो एफसीसी दे दिया तो एफसीसी में अगर हम ए और आर के रिलेशन को देखेंगे तो उसमें क्या होता है, root two A is equal to four R होता है। मतलब हम इसे ये भी लिख सकते हैं कि आपका अगर यहाँ से आर निकालोगे ना तो R is equal to A upon में टू रूट टू आ जाएगा। ए की वैल्यू आपको दी हुई है four hundred eight, four hundred eight upon में टू रूट टू करोगे तो यहाँ से कैलकुलेट करने पे जो आपका one hundred forty four point three picometre आ जाएगा। ये आपका रेडियस आया, लेकिन हमसे पूछा क्या है, डायमीटर पूछा। डायमीटर पूछा है तो 144 को हम मल्टीप्लाई कर देंगे टू से, तो आपका जो है लगभग 288 के आसपास आ जाएगा। तो that is option number B आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर फोर है, the molal elevation constant is the ratio of elevation in boiling point to. आपको मोलल एलिवेशन कांस्टेंट जो है वो आखिरकार आपसे पूछा, तो मोलल एलिवेशन कांस्टेंट क्या होता है? मोलल एलिवेशन कांस्टेंट जो होता है वो आपका होता है के बी इज इक्वल टू आपका क्या हो जाता है, हम लिखते हैं कि K B is equal to delta T B upon में एम लिखते हैं। तो आपका जो elevation in boiling point to किससे आ जाएगा, आपका मोलैलिटी ऑफ ए Solution. मतलब कि आपका elevation of boiling point to the molality of solution का जो रेशियो क्या होता है, आपका एलिवेशन कांस्टेंट होता है।
नेक्स्ट जो है हमारे पास है क्वेश्चन नंबर फाइव की the volume of 80 percent sulphuric acid by weight, जिसकी डेंसिटी हमें दी गई है और उसके बाद आपको बनाना है required to prepare one litre of 0.2 M H two S O four आपको बताना है। तो इसमें आखिरकार आपको वॉल्यूम बताना है। तो वॉल्यूम निकालने के लिए आपको जो है ना सिंपल आप लास्ट वाला फॉर्मूला देखेंगे कि हम इस वाले फॉर्मूला से निकालेंगे M one V one is equal to हमारे पास होता है एम टू वी टू। तो एम टू वी टू हमें गिवन है कि एम टू जो है आपका जीरो पॉइंट टू है और वी टू जो है वो वन लीटर है। लेकिन हमें सबसे पहले यहाँ से एम वन निकालना पड़ेगा क्योंकि हमें जो है वी वन हमें जो है हमें पता करना है, इस क्वेश्चन में हमसे वी वन पूछ रहा है, तो हमें सबसे पहले एम वन निकालना पड़ेगा। एम वन के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम मोल निकालेंगे H two S O four का। तो मोल के लिए हमें ऑलरेडी दिया हुआ कि एट्टी परसेंट सल्फ्यूरिक एसिड है, तो हम क्या कर देंगे एट्टी अपॉन में नाइन्टी एट आपका जो इतना मोल तो आपका आ गया किसका, H two S O four का। अगर आप वॉल्यूम निकालोगे तो वॉल्यूम क्या होता है आपका मास अपॉन में डेंसिटी। मास जो है वो भी आपको गिवन है, दैट इज क्योंकि हमारा क्या एट्टी परसेंट सल्फ्यूरिक एसिड का मतलब होता है कि 80 ग्राम H two S O four mix है 100 ग्राम Solution में, तो मास कितना आ गया आपका 100 ग्राम है। और उसके बाद जो डेंसिटी है वो 1.8 आपको गिवन है। यहाँ से हम कैलकुलेट करेंगे तो हमारा 55.5 एम एल जो है आपका वॉल्यूम आ जाएगा। वॉल्यूम आने के बाद हम जो है वो आपका जो है मोलैरिटी निकालेंगे। अगर यहाँ से हम मोलैरिटी निकालते हैं तो वो आपका क्या हो जाएगा, तो मोल दैट इज 80 अपॉन में 98 मोल हो गया, इंटू में आपका जो है आपका ये जो आप वॉल्यूम आया वो वॉल्यूम कितना आएगा 55.5 ml में है, तो लीटर में चेंज करने के लिए हम थाउजेंड से जो है वो डिवाइड भी कर देंगे तो आपका ये आ जाएगा। यहाँ से अगर हम कैलकुलेट करेंगे ना तो इसकी वैल्यू आ जाएगी 14.7 एम आपका आ जाएगा। तो यानी से जो एम वन है वो आपका 14.7 आ गया, तो दैट इज एम वन रखेंगे हम 14.7। वी वन हमें कैलकुलेट करना है, एम टू जो है हमें गिवन है जो आपका कितना 0.2, तो 0.2 रखेंगे। वी टू हमें पता है वन लीटर, एम एल में चेंज करने के लिए 1000 कर देंगे। अब आप इसे कैलकुलेट करोगे तो कैलकुलेट करने के बाद आपके जो वी वन का जो है आपका आ जाएगा दैट इज आपका आएगा thirteen point sixty M L जो आंसर आपका आएगा। नेक्स्ट जो है क्वेश्चन नंबर सिक्स है ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ सल्फर। अगर यहाँ सल्फर का ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना है और अगर हम कॉमन निकालते हैं तो कॉमन हम कैसे लिखेंगे, हम लिखेंगे टू क्योंकि हाइड्रोजन टू है, प्लस वन इंटू प्लस में हम क्या लिखेंगे एक्स, क्योंकि हमें जो है सल्फर का निकालना है तो सल्फर का निकालना है और इसमें हमारा आ जाएगा माइनस में आपका आ जाएगा ten that is equal to zero. यहाँ से अगर एक्स निकालोगे ना तो वो आपका आ जाएगा एट। लेकिन जो है सल्फर का जो अगर आप देखोगे एच टू एस ओ फोर में सल्फर का ऑक्सीडेशन स्टेट एट नहीं होता है, क्योंकि सल्फर का जो मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट होता है ना वो आपका आपका होता है प्लस सिक्स। मतलब अगर आप इस तरह से कैलकुलेट करते हो ना कोई भी ऑक्सीडेशन स्टेट और आपका क्या हो जाता है जो इसका मैक्सिमम है, मतलब सल्फर का मैक्सिमम क्या होता है सिक्स होता है, मतलब इसने सिक्स को क्रॉस कर दिया एट, जो कि एट नहीं होने वाला है, तो यानी कि हम कह देंगे जो मैक्सिमम है ना वही आपका हो जाएगा दैट इज सिक्स. लेकिन हम इसको ऐसे भी कर सकते हैं कि हम इसका स्ट्रक्चर बना सकते हैं। स्ट्रक्चर कैसे बनाते हैं, सल्फर मतलब एच टू एस ओ फोर का अगर आपको स्ट्रक्चर पता है तो आपका हो जाता है ओ, नेक्स्ट आपका आता है ओ एच और यहाँ पे आपका आ जाता है सिंगल बॉन्ड ओ, ओ और एच, ये आपका परऑक्साइड हो गया। यहाँ से भी आप ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल सकते हो, मतलब ये आपका माइनस टू है, ये माइनस टू है, ये माइनस वन है और ये आपका माइनस वन है, तो यानी कि हम कह देंगे कि एक माइनस टू ये रहा, एक माइनस टू ये रहा, माइनस वन माइनस वन मतलब टू टू फोर और ये हो गया फाइव और ये हो गया सिक्स, मतलब टोटल आपका कितना हो गया प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट इसका हो गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन है कि in which of the following pair two species are isostructural. अगर आपको आइसो स्ट्रक्चरल बताना होता है ना तो आपको जितने भी आपको स्पीसीज दिया हुआ है आप क्या करोगे, सबसे पहले इनके आप निकालोगे हाइब्रिडाइजेशन। अगर सभी का हाइब्रिडाइजेशन आपका सेम आता है और साथ ही में उसके अंदर जो बॉन्ड पेयर और लोन पेयर अगर आपके सेम है तो उसका जो है आपका स्ट्रक्चर जो है मतलब कि वो आपका सेम ही बनने वाला है। अगर इन, इन सभी का अगर आप हाइब्रिडाइजेशन निकालोगे ना तो इसमें आपका क्या आ जाएगा, जो ये है B R O three minus और एक्स सी ओ थ्री, इसके अंदर क्या होगा आपका एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन होता है और इसके अंदर दोनों के अंदर ना आपके एक एक लोन पेयर भी पाए जाएंगे और दोनों का स्ट्रक्चर कैसा होगा, पिरामिडल शेप का ही होने वाला है। एक बार अगर आप कैलकुलेट करोगे तो आपका निकल जाएगा। तो इन दोनों का जो स्ट्रक्चर है वो आपका सेम होने वाला है, तो जिनका स्ट्रक्चर सेम होता है उसी को हम कहते हैं आइसो स्ट्रक्चरल। नेक्स्ट हमारे पास की एक सॉलिड है जो कि बना हुआ है दो एलिमेंट ए और बी से, मतलब ए और बी से बना हुआ है। बी आपका सीसीपी है, सीसीपी मतलब हम लेट कर लेते हैं भाई एक्स है हमारे पास, और ए जो है वो टेट्राहेड्रल। अगर टेट्राहेड्रल है ना तो वो आपका क्या हो जाएगा, टू टाइम्स ऑफ एक्स होगा। अगर ऑक्टाहेड्रल होता तो आपका एक्स हो जाता। तो फॉर्मूला क्या हो गया, बी आपका एक्स है और ए आपका टू एक्स है, मतलब ए तो टू है और बी वन है, तो A two B, that is option number D आपका यहाँ पर आ जाएगा। नेक्स्ट आपके पास जो है क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारे पास कि एक इलेक्ट्रॉन को हमने अनायन साइट में ट्रैप कर लिया है क्रिस्टल के अंदर, उसे क्या कहते हैं, तो उसको हम कहते हैं आपका एफ सेंटर, जो कि आपको कलर को भी शो करता है। नेक्स्ट हमारे पास है क्वेश्चन नंबर टेन है कि आपको यहाँ पर दिया हुआ एच आई का रिएक्शन करवाना है हीट के साथ, आपको प्रोडक्ट बताना है। जब भी आपको एच आई के साथ रिएक्शन हो रहा हो ना तो इधर आपके कितना है, दो कार्बन है, इधर आपके चार का, इधर आपके कितने हैं, चार कार्बन, तो चार कार्बन की ताकत ज़्यादा होने वाली है और दोनों को आपके वन डिग्री, ये भी ये भी वन डिग्री है और ये भी आपका वन डिग्री है, यानी कि ऑक्सीजन को कौन ज़्यादा तेजी से खींचेगा, चार कार्बन वाला, तो ऑक्सीजन जो है वो आपका इसके साथ चला जाएगा, तो चार कार्बन वाले के साथ चला जाएगा ऑक्सीजन जो कि यहाँ लिखा हुआ है, और दो कार्बन वाले के साथ चला जाएगा आयोडीन, तो ये आपका ये रहा, that is option number C इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इलेवन की ईथर जो है वो ज़्यादा वोलेटाइल होते हैं अल्कोहल से, लेकिन उनका जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम होता है, ये क्यों होता है? तो आखिरकार इसमें पूछ रहा है कि ईथर जो है वो ज़्यादा वोलेटाइल होता है अल्कोहल से, क्यों? क्योंकि अगर आप यहाँ पर बात करोगे ना अल्कोहल को अगर हम देखते हैं तो अल्कोहल में आपका इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होता है। अगर यहाँ पे मान लो आपका सी ओ एच है तो ओ एच इस तरह से रहा, फिर ये आपका बॉन्ड बनाता है, फिर यहाँ पे रहता है आपका ओ, आपका यहाँ पे रहता है एच और यहाँ पे आपका रहता है ओ और यहाँ सी, मतलब इसी तरह से करके ये क्या कर लेता है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग का फॉर्मेशन कर लेता है। इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होता है अल्कोहल के अंदर, इसीलिए आपका क्या होता है कि ईथर जो है वो ज़्यादा वोलेटाइल होता है, वो आसानी से आपका जो है वेपर बन जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए है जो इसका करेक्ट हो गया है। नेक्स्ट जो है वो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि which one is the complementary base of cytosine in one strand to that in the other strand of DNA. अगर डीएनए की बात करूंगा तो सिंपल याद रखोगे ए टी जी सी, मतलब ए का बॉन्ड जो है वो टी के साथ बनता है और जी का जो आपका सी के साथ बनता है। तो इसमें साइटोसिन का पूछा तो साइटोसिन का किसके साथ है, guanine, that is option number B में हमें मिल गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि अल्फा डी प्लस ग्लूकोज और बीटा डी प्लस ग्लूकोज आपके क्या होते हैं। तो जो अल्फा डी प्लस ग्लूकोज है बीटा डी प्लस ग्लूकोज है वो सिर्फ कॉन्फ़िगरेशन में ही डिफर कर रहे हैं, क्योंकि ये सिर्फ अल्फा है और ये बीटा है। अगर सिर्फ कॉन्फ़िगरेशन में ही डिफर कर रहा है वो किसके अराउंड, कार्बन वन के अराउंड। अगर कार्बन वन के अंदर ही आपका जो है अगर कॉन्फ़िगरेशन में डिफर करता है ना तो उस चीज़ को हम कहते हैं एनोमर्स, तो आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की which one of the following gives only one monochloro derivatives. अगर सिर्फ एक मोनोक्लोरो डेरिवेटिव्स चाहिए, यानी कि सिर्फ एक ही तरह का जो है आपका मोनोक्लोरो बन सकता है। जैसे एन हेक्सेन है तो एन हेक्सेन हम कैसे बनाएंगे, one two three four five six. इसमें क्या होगा कि अगर हम यहाँ पे लगाएं या फिर यहाँ लगाएं सेम बात है, यहाँ लगाएं यहाँ लगाएं सेम बात है, यहाँ लगाएं यहाँ लगाएं सेम बात है, यानी कि ये वाले और ये वाले और ये वाले, यानी कि आपको यहाँ पे तीन तरह के मोनोक्लोरो डेरिवेटिव्स मिलेंगे। लेकिन अगर हम नियोपेंटेन में देखोगे ना तो one two three four and five. अगर नियोपेंटेन में देखोगे तो चाहे, चाहे आप यहाँ लगाओ यहाँ लगाओ यहाँ लगाओ यहाँ लगाओ सेम बात है, और यहाँ पे आप लगा ही नहीं सकते, क्यों? क्योंकि इसके पास हाइड्रोजन है ही नहीं। तो यानी कि नियोपेंटेन ही एक ऐसा स्ट्रक्चर है जिसमें कि आपका सिर्फ एक ही टाइप का आपका मोनोक्लोरो डेरिवेटिव्स बनता है, तो that is option number D correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है कि main product of following reaction. अगर आप इस रिएक्शन को लिखते हो, आपका यहाँ पे सी एल टू है और इसके बाद यहाँ पे जो है N H three C U two है, तो इसका जो है आपका क्या बनता है, जैसे अगर आप, आप इसे बनाओगे ना तो आपका बन जाएगा बेंजीन के ऊपर बन जाएगा आपका एन एच टू जो कि एनिलीन होता है, तो option number C that is aniline का फॉर्मेशन हो जाएगा। यहाँ से एच सी एल चला जाएगा और एन एच टू जो है वो आपका यहाँ पर आ जाएगा और, और वो आपका क्या कर लेगा, एनिलीन का फॉर्मेशन कर लेगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है कि सुक्रोज एक डाइसेक्राइड है, तो वन मॉलिक्यूल ऑफ सुक्रोज को जब हाइड्रोलाइसिस करोगे तो, तो बिल्कुल आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो कि एक ग्लूकोज प्लस एक fructose is equal to sucrose, तो one glucose and plus one fructose is equal to sucrose. Next आपका है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है कि atom in P four molecule जो है व्हाइट फॉस्फोरस होते हैं वो कैस तरह से अरेंज होते हैं। अगर पी फोर का स्ट्रक्चर देखोगे ना तो ऐसे होता है, पी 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 और पी, और ये कुछ इस टाइप से आपके जो है वो बॉन्डेड रहते हैं, आपका ये रहा ये रहा और ये और ये, इस टाइप से आपका जो है वो पी फोर का स्ट्रक्चर बनता है। मतलब ये एक तरह से जो टेट्राहेड्रॉन होता है, जो कॉर्नर के पर जो होते हैं वो टेट्राहेड्रॉन स्ट्रक्चर बनाता है। तो सेवनटीन का जो है ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है कि relative basic character in the following. अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए ना तो सबसे पहले आप क्या निकाल दोगे, ऑक्सीडेशन स्टेट आपको निकालना है। अगर ऑक्सीडेशन स्टेट निकालोगे ना तो एक एक करके सभी के ऑक्सीडेशन स्टेट निकालोगे, जिसका ऑक्सीडेशन स्टेट सबसे ज़्यादा होता है उसका बेसिक कैरेक्टर सबसे ज़्यादा होगा, यानी कि जिसका ऑक्सीडेशन स्टेट सबसे कम उसका एसिडिक एसिडिक जो आपका स्ट्रेंथ है ना वो आपका सबसे ज़्यादा हो जाएगा। तो यहाँ पे हमसे पूछ रहा पूछ रहा है relative basic character of the following, sorry basic character में क्या होगा आपका, जिसका सबसे ज़्यादा उसका बेसिसिटी कम होगा। आप इसे अपोजिट कर लो, मतलब कि अगर मान लो यहाँ पे हम करते हैं जैसे C L O four minus है, तो C L O four minus में सी एल का जो आपका ऑक्सीडेशन स्टेट है वो प्लस सेवन है, क्योंकि हमसे बेसिक पूछ रहा है ना।
तो अगर जितना प्लस सेवन आ गया यानी कि आपका सबसे ज़्यादा आया तो ये आपका जो है बेसिसिटी में सबसे कम होने वाला है, तो ये सबसे कम होगा। और सबसे ज़्यादा किसका होगा, सी एल ओ माइनस का। क्यों? क्योंकि इसका जो है वो प्लस वन आएगा। अगर सी एल ओ माइनस है तो इसमें सी एल का प्लस वन आएगा, तो इसका बेसिक सबसे ज़्यादा रहेगा, तो वो आपका कौन सा हो जाएगा, दैट इज ऑप्शन नंबर यहाँ पे कहाँ पे लिखा हुआ है, that is option number B, option number कहाँ पे आपका सी एल ओ माइनस और C L O four, that is option number B में आपका लिखा हुआ है कि सी एल ओ माइनस का बेसिसिटी सबसे ज़्यादा है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 19 की ऑस्मोसिस के दौरान जो वाटर का फ्लो है ना सेमी परमेबल मेम्ब्रेन से, वो किस तरह से आपका होता है। तो अगर मान लो इसमें आपका जो है एक तरह से बॉन्ड, हमने एक तरह से बकेट बना लिया जिसके बीच में आपका सेमी परमेबल मेम्ब्रेन है, यहाँ पे भी आपका जो वाटर है, यहाँ पे भी वाटर है, लेकिन यहाँ पे पे जो है आपका वाटर का परसेंटेज 90% है और यहाँ पे वाटर का परसेंट 50% है। अगर सेमी परमेबल मेम्ब्रेन में रखोगे ना तो जो वाटर का जो लोअर कंसंट्रेशन से आपका हायर कंसंट्रेशन की तरफ जाता है, तो वाटर का फ्लो कहाँ होगा, from solution having lower concentration, तो that is option number C आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 20 की ionic solid with Schottky defect may contain in their structure, कि जो आयनिक आपका आयनिक सॉलिड जो होता है स्कॉटकी डिफेक्ट में, उसमें क्या चीज़ होता है। तो अगर स्कॉटकी डिफेक्ट में क्या होता है, आपका जो नंबर ऑफ एनायन और नंबर ऑफ कैटायन दोनों इक्वल नंबर में आपके जो है वैकेंसी देखने को मिलते हैं। तो that is option number C में लिखा हुआ है कि equal number of cation and anion vacancies अगर होता है तो वो आपका क्या कहलाता है, स्कॉटकी डिफेक्ट कहलाता है। मतलब दोनों ही आपके जो है स्ट्रक्चर से बाहर चले जाते हैं इक्वल नंबर में। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 21 की in which of the following structure the cation has maximum coordination number. Maximum coordination number हमें बताना, तो अगर हम देखोगे एन ए टू ओ का कितना होता है, 4 होता है। इसमें क्या होता है आपको याद करना होता है, तो जिंक ब्लेंड का कितना होता है, 4 होता है, सी एफ टू का कितना होता है, 8 होता है, और एन ए सी एल का कितना होता है, 6। तो मैक्सिमम किसमें आ गया, सी एफ टू में, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 22 की which of the following has highest boiling point. अगर हाईएस्ट बॉइलिंग पूछेगा ना तो हम देख लेंगे सरफेस एरिया। तो ए का देखोगे सरफेस एरिया इतना है, सी का इतना है, बी का इतना है और आपका डी का इतना है। मतलब देखोगे कि सबसे बड़ा जो आपका किसका स्ट्रक्चर बन रहा है, ए का, तो जितना बड़ा आपका सरफेस एरिया रहेगा उतना ही ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट होगा। तो that is option number A की जो बॉइलिंग पॉइंट है वो सबसे ज़्यादा होने वाली है, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23 की catalyst use in the preparation of alkyl chloride by the action of dry HCl on an alcohol. अगर अल्कोहल पर हम ड्राई एचसीएल लगाते हैं तो आखिरकार इसमें आप किस चीज़ का कैटलिस्ट का यूज होगा यहाँ पर। तो आपका अगर इसमें आप देखोगे ना तो ड्राई एचसीएल गैस को अगर हम किसमें पास करेंगे, एनहाइड्रस ZnCl2 के प्रेजेंस में, इस तरह के प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, ग्रुप्स प्रोसेस जो है वो कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24 की एडीपी और एटीपी किस चीज़ में डिफर है। तो एडीपी का मतलब होता है एडेनोसिन, एडिनोसिन डाइफॉस्फेट, मतलब इसमें दो फॉस्फेट है, और एटीपी का मतलब होता है एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट, यानी तीन फॉस्फेट है। तो डिफर किस में कर रहा है, ये फॉस्फेट के यूनिट में। तो यहाँ पे है राइबोज और यहाँ पे आपका phosphate, that is option number C correct हो जाएगा।
यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 25 की which of the following amino acid is acidic in nature. इनमें से जैसे एलानिन, सेरिन, एस्पर्जिन और आर्जिनिन। एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि जो एस्पर्जिन होता है ना वो आपका कैसा होता है, एसिडिक अमीनो एसिड होता है। तो ये थे 25 क्वेश्चन जो कि हमने कंप्लीट कर लिया। बहुत ही जल्द इसका Part 2 जो है वो आपको मिलने वाला है, तो Part 2 को भी आप जरूर कंप्लीट देखोगे तो आपको जो है और भी ज़्यादा बेनिफिट होगा। तो आप लोग जो है इस तरह से पढ़ाई करते रहिए क्योंकि आपको board exam बहुत ज़्यादा नज़दीक है। आप लोग पढ़ाई करते रहिए। बाय।